Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, आज हम सॉल्व करेंगे MENSURATION का लास्ट एक्सरसाइज 10.4, वेरी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। लास्ट ईयर रिड्यूस था, इस बार ये इंक्लूडेड है और इसके अंदर से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अच्छी तरह देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। चलिए इजी वे में हम समझेंगे। A metallic sphere of radius is 4.2 centimetre. एक मेटालिक स्फीयर है जिसका रेडियस है 4.2 सेंटीमीटर्स। इसको मेल्टेड, घुला दिए, पिघला दिए, पिघला कर रिकॉस्ट मतलब उसको कुछ और बना रहे। क्या बना रहे? सिलेंडर भी बना रहे। मतलब एक स्फीयर है, उसको घुला दिए, पिघला दिए, पिघला के आप पिघला कर उसको आप सिलेंडर बना रहे। सिलेंडर का रेडियस है 6 सेंटीमीटर, तो हाइट ऑफ द सिलेंडर आपको पता करना है। देखिए ये स्फीयर है, इस स्फीयर का रेडियस आपको गिवन है क्वेश्चन के अंदर 4.2 सेंटीमीटर। इसको पिघला कर इस तरह एक सिलेंडर बना रहे हैं। इस सिलेंडर का रेडियस भी गिवन है 6 सेंटीमीटर और हाइट पता नहीं है, यह हाइट आपको पता करना है, हाइट आपको पता करना है। तो बहुत ही आसान, देखिए वो इसका वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम आपको लेना है क्योंकि पिघला दे रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर लिखेंगे volume of sphere, volume of sphere is equal to volume of cylinder, ये आपको ले लेना है। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का formula four by three pi r cube, volume of cylinder pi r square h. देखिए आर आर डिफरेंस है तो इसलिए पाई और पाई कैंसिल कर दे सकते हैं आप। तो यहाँ पर बच गया four by three r cube is equal to r square h. ठीक है, अब यहाँ पर four by three r, r की वैल्यू यहाँ पर स्फीयर का 4.2 है, ऊपर cube is equal to cylinder का आर है यहाँ पर सिक्स स्क्वायर इंटू एच, ये आप ले सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये four by three into four point two को three time, four point two, four point two, four point two, six को two time, six into six into h, इस तरह आप ले लेंगे। अब यहाँ से एच को सेपरेट कीजिए, एच इज इक्वल टू यहाँ पर four by three into forty two को चेंज करेंगे decimal, forty two by ten, इसको भी चेंज करेंगे फोर्टी टू बाई टेन, इसको भी डेसिमल चेंज करेंगे फोर्टी टू बाई टेन, ये इस तरफ आएंगे तो one by six, one by six हो जाएगा, ये याद रख लेना है आपको।
अब देखिए कैंसिल हम कर सकते हैं, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, ठीक है, सेवन सेवन ज़ा ये दोनों हो गए। अब और कोई कैंसिल होता है, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, ये बच गया। अब यहाँ पर H is equal to numerator में seven into seven into seven, denominator में five into five into five, H is equal to seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन सेवन ज़ा थ्री फोर्टी थ्री, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव। अब क्या कीजिए, H is equal to three forty three को आप वन ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कीजिए तो two point seven five centimetre square ये हाइट आ जाएगी आपको। इस तरह आप इसको सॉल्व करना है। सेकेंड क्वेश्चन है, देखिए three metallic spheres of radius six centimetre, eight centimetre and ten centimetre respectively. Melt, ये तीन मेटालिक स्फीयर्स है, तीन मेटालिक स्फीयर्स है और ये सिक्स सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर radius वाले, इसको मेल्ट कर रहे, कॉस्ट कर रहे, मतलब पिघला दे रहे, पिघला के एक बड़ा सॉलिड बना रहे, स्फीयर बना रहे। तो बड़े स्फीयर का रेडियस क्या होगा हमको पता करना है। ये बड़ा स्फीयर है, इसका रेडियस आपको पता नहीं है, लेकिन छोटे छोटे तीन स्फीयर्स है, एक को आर वन दे देंगे, ये दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर, इसको are to दे देंगे, ये एट सेंटीमीटर, अब एक है इसको दे देंगे आर थ्री, ये हो गया ten centimetre. R one, R three, R दे देंगे ताकि हमको आसानी हो जाए। अब देखिए ये बड़ा वॉल्यूम ऑफ ए स्फीयर, ये volume of sphere is equal to ये volume of three spheres, volume of three spheres, ये भी स्फीयर है, ये भी स्फीयर है। यहाँ पर four by three pi R cube is equal to, यहाँ पर four by three pi R one एक को दे दिए हम लोग, ठीक है, एक को आर वन हम लोग दे दिए, दूसरे को दे देंगे four by three pi R two cube, तीसरे को दे देंगे four by three pi R three cube. ये तीनों को हम लोग सेपरेट सेपरेट दे दिए। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए four by three, sorry four by three pi R cube is equal to four by three common ले लेंगे, फोर बाई थ्री, पाई कॉमन ले सकते हैं, R one cube plus R two cube plus R three cube, ये बच गया फोर बाई थ्री पाई। देखिए four by three pi, four by three pi cancel है, यहाँ से R cube is equal to R one cube plus R two cube plus R three cube. R cube is equal to R one का क्वेश्चन के अंदर गिवन है सिक्स स्क्वायर, यहाँ से लेना सिक्स एट टेन प्लस ये एट प्लस ये ten, cube cube cube, R cube is equal to six three time eight three time, ten भी three time. R cube is equal to six six thirty six, six ज़ा टू सिक्सटीन, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर एट ज़ा फाइव ट्वेल्व, टेन टेन ज़ा हंड्रेड, टेन ज़ा one thousand. R cube is equal to, ये तीनों को ऐड कीजिए, ये तीनों को ऐड करेंगे तो one thousand seven hundred twenty eight आ जाएगा। अब क्या करना है आपको, one thousand seven hundred twenty eight का एलसीएम लेना है। टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा three. R cube is equal to two, ये थ्री थ्री करके लेंगे हम pairs, cube two cube three cube. ये R cube is equal to two into two into three, ये पूरों के ऊपर क्यूब रहने से ऊपर हम क्यूब लिख सकते हैं। ये थ्री और three cancel, R is equal to two into two into three, R is equal to two two ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व। ये आंसर है आपका रेडियस सेंटीमीटर्स। ठीक है, इस तरह आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। चलिए एक क्वेश्चन दे रखा है, देखिए, a twenty metre deep well of a diameter seventy, एक वेल है, एक बॉडी है, ये वेल है, डीप जो होगा हाइट होगा, याद रखना है आपको, क्योंकि जब हम बॉडी को ऊपर से देखते हैं तो डीप दिखेगा, और जब हम ऊ-, अंदर जाकर नीचे से ऊपर देखते हैं तो हाइट लगेगा। और इसका diameter R is equal to D by two seven metres है, सेवन बाई टू मीटर्स से डी बाई टू, ये भी आपको R is equal to seven by two metres ही होगा। इसको हम खोद रहे, डग, इसके अंदर हम इस तरह का खोद रहे हैं। और digging, uh, evenly spread out of the form of the rectangle, इसका जो खोदने पर इसकी मिट्टी जो निकल रही है वो मिट्टी को हम रेक्टेंगल शेप में इस तरह शेप में डाल रहे हैं, क्यूबाइड के शेप में, और डाल लेते हैं इसका प्लेटफॉर्म का बेस और फोर्टीन यहाँ पे दे रखा है बेस और दे रखा है बेस क्या है यहाँ पर आपको गिवन ट्वेंटी टू, मतलब लेंथ या बेस किसी को एक ले सकते हैं। अ, बेस ट्वेंटी टू है और लेंथ फोर्टीन है, और हाइट आपको पता करना है, इसकी हाइट क्या होगी ये आपको पता नहीं है, तो हाइट इज इक्वल टू पता करना है। मतलब गिवन में लेंथ एंड बेस दोनों दे दिया है, ब्रेथ दोनों दे दिया है, हाइट आपको पता करना है। कुछ भी नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको लेना है volume of cuboid is equal to volume of cylinder.
क्योंकि क्यूबाइड है या सिलेंडर है। Volume of cuboid L B H, ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। चलिए L twenty two A fourteen है, इस तरह ले लीजिए, या फोर्टीन इंटू ट्वेंटी टू भी ले सकते हैं। H is equal to twenty two by seven into R square seven by two square, मतलब seven by two two time लिख देंगे क्योंकि स्क्वायर है, यहाँ पे सेवन बाई टू है, टू टाइम आप लिख सकते हैं। एच आपका ट्वेंटी, इस तरह आप लिख सकते हैं। सेवन सेवन कैंसिल, टू वन ज़ा टू, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, टू फाइव ज़ा टेन। अब यहाँ पर twenty two into fourteen into H is equal to twenty two into seven into five बच गया। H is equal to twenty two into seven into five by twenty two into fourteen आ जाएगा। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा fourteen, twenty two twenty two cancel. H is equal to five by two. ये फाइव को अगर आप टू से डिवाइड करें, टू टू ज़ा फोर, वन पॉइंट जीरो, टू फाइव ज़ा ten. H is equal to two point five centimetres, ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। देखिए, a well of a diameter fourteen metres, ठीक है, fourteen metres of a dug fifteen metres deep, same है, एक वेल है, एक बॉडी खोद रहे हैं, ए बॉडी, इसका diameter R is equal to D by two, fourteen by two, two one ज़ा टू, टू सेवन ज़ा, मतलब R is equal to seven metres हो जाएगा ये। और डीप कितना है, fifteen metres, H is equal to fifteen metres deep है, ठीक है। अब यहाँ पर out of has been spread eventually from the circular, इसका एक मिट्टी निकाल के इस तरह डाल रहे हैं, बनते बनते इस तरह बन गया ये। Embankment all around the wall, width, इसका विड्थ है R is equal to seven centimetres हो गया। और ये रिंग का मतलब एक कैपिटल आर एक स्मॉल are होता है, इसका आंसर हो जाएगा फोर्टीन मीटर्स। तो फाइंड आउट करना है इसकी हाइट, इसका हाइट कितना होगा आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। इस तरह का फिगर आएगा। एक ये बॉडी है, ऊपर से गोल है, बॉडी के गोल मिट्टी डाल दिए, बॉडी के गोल मिट्टी डाले तो ऐसा ऊपर से अगर हम देखेंगे तो इस तरह दिख रहा है एरिया ऑफ रिंग की तरह। तो यहाँ पर आपको फार्मूला लेना पड़ेगा, volume of, volume of cylinder by volume of, volume of नहीं, area of ring, area of ring. ये वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर तो आपको पता ही है formula, pi R square H. Area of ring का pi into R plus R, R minus R होगा। ये पाई और pi cancel, R square H बच गया, यहाँ से R plus R, R minus R ये बच गया। आर स्क्वायर देखिए यहाँ से आपको लेना है, ये सेवन स्क्वायर माने सेवन इंटू सेवन हो जाएगा, एच फिफ्टीन है, ये आर प्लस आर यहाँ से आपको seven plus fourteen या fourteen plus seven, fourteen plus seven, fourteen minus seven, इस तरह आपको लेना है। ये seven into seven into fifteen by, ये दोनों को ऐड कीजिए ट्वेंटी वन इंटू ये दोनों को माइनस कीजिए सेवन, कैंसिल कर सकते सेवन सेवन कैंसिल, सेवन वन ज़ा सेवन थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा, height is equal to five metres. ये इस तरह बहुत इजी वे में है, इजी मेथड है। देखिए एक container shaped right circular cylinder, एक कंटेनर है जो राइट सर्कुलर सिलेंडर है जिसका डायमीटर है ट्वेल्व सेंटीमीटर, हाइट है फिफ्टीन सेंटीमीटर, इसके अंदर फुल आइसक्रीम है। Ice cream is to be the deep, ice cream पूरे अंदर तक भरा हुआ है, the to the earth, twelve metres height and diameter six metre, making hemispherical shape of the top. Find the number of such a cones which is can be filled. मतलब क्या है बोल रहा हूँ, क्या रहा है देखिए, ये इसके अंदर ये कंटेनर है और जिसका diameter R is equal to D by two, diameter twelve centimetre है, ट्वेल्व बाई टू मतलब सिक्स, आर इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्स, और इसका डीप है फिफ्टीन मीटर्स, डीप है फिफ्टीन मीटर्स। अब इसके आइसक्रीम को क्या कर रहे हैं, दोनों में फील्ड कर रहे हैं, एक कोन फील्ड कर रहे हैं, एक कोन जिसका रेडियस कितना है डी बाई टू सिक्स, जिसका रेडियस है radius diameter six by two, two one ज़ा टू थ्री ज़ा, R is equal to three metres, और इसकी हाइट ऑलरेडी गिवन है यहाँ पर ट्वेल्व सेंट ट्वेल्व मीटर्स ये गिवन है। इसका रेडियस होगा तो ये इसके आइसक्रीम ये फील्ड कर रहे हैं और बच रहा तो एक स्पीयर भी फील्ड कर रहे हैं, इसके अंदर भी फील्ड कर रहे हैं, A R is equal to A भी क्या होगा थ्री मीटर्स होगा। तो आपको फाइंड आउट क्या करना है, ये दोनों के अंदर कितना आइसक्रीम हम फील्ड करें आपको मालूम करना है। चलिए इसको हम किस तरह सॉल्व करेंगे, देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम ले लेंगे वॉल्यूम ऑफ, पहले ये सिलेंडर का ले लेंगे कंटेनर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर पहले ले लेंगे पाई आर स्क्वायर एच, ये आपको पता ही है। चलिए twenty two pi seven R square, six square है ना सिक्स इंटू सिक्स, एच है फिफ्टीन। अब ये ट्वेंटी टू सिक्स है, ये पूरों को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो one one eight eight zero by seven आ जाएगा। ये यहीं पर स्टॉप कर देंगे। अब ये दोनों को लेंगे हम, तो क्या लेना है ये दोनों के लिए, ये दोनों के लिए यहाँ पर लिखेंगे volume of cone plus volume of hemisphere.
ये वॉल्यूम ऑफ कोन का formula one by three pi r square h. Volume of hemisphere का formula two by three pi r cube. ये one by three twenty two by seven into r square, यहाँ से थ्री स्क्वायर आने three into three, three into three और एच है twelve plus volume of hemisphere है two by three into pi twenty two by seven into r cube. R क्या हो गया इसका थ्री, थ्री क्यूब मतलब थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री, ये थ्री और थ्री कैंसिल हो गया, थ्री और थ्री कैंसिल हो गया, क्या बचा यहाँ पे ट्वेंटी टू थ्री ज़ा सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स ट्वेल्व ज़ा सेवन नाइन्टी टू बाई सेवन, टू ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर्टी फोर नाइन ज़ा थ्री नाइन्टी सिक्स बाई सेवन। ठीक है, यहाँ पर करेंगे three, seven ninety two by seven plus three ninety six by seven, ये दोनों का एलसीएम सेवन ले सकते हैं, ये दोनों को ऐड करेंगे, ये दोनों को ऐड करने पर क्या आएगा वन वन एट एट आएगा। अब वन वन एट एट को सेवन से डिवाइड करना है, तो सेवन से डिवाइड करें तो क्या आ जाएगा one sixty nine point seven one आ जाएगा, one sixty nine point seven one. अब यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी वन वन एट एट जीरो को सेवन से अगर आप डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा, अ, one sixty nine seven point one four ही आ जाएगा। अब क्या करना है, ये सिलेंडर का इन दोनों में डिवाइड कर रहे हैं, तो डिवाइड करना है यहाँ पर volume of cylinder by volume of cone plus volume of hemisphere, ये दोनों। तो इसका आंसर यहाँ से ले लेंगे one six nine seven point four, one six nine seven point one four by ये आंसर है one six nine point seven one. ये कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा टेन, पॉइंट पॉइंट कैंसिल कीजिए, तो इसलिए देयरफॉर यहाँ पर आंसर हो जाएगा ये टेन सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर होगा ये आंसर। इस तरह आप इसको सॉल्व करना है। देखिए how many silver coins 1.75 centimetre in the diameter thickness to, एक सिल्वर कॉइन है, ये है सिल्वर कॉइन, इसका थिकनेस है, थिकनेस मतलब हाइट टू एम एम, मिलीमीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो टू बाई टेन ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टेन, यहाँ लिखना one centimetre is equal to ten M M होगा, ये याद रख लेना आपको, टू बाई जीरो पॉइंट टेन ये हो गया height, height is equal to zero point two centimetres. और इसका how many silver coins one point two diameter, ये डायामीटर है, diameter R is equal to D by two हो जाएगा, यहाँ से आपको लेना है, तो one point seven five by two. कितने ऐसे सिल्वर कॉइन्स मेल्टेड हम, अ, पिघलाना होगा और क्यूबाइड बनने के लिए, जिसका क्यूबाइड का एरिया, ये क्यूबाइड इस तरह क्यूबाइड रहेगा। Length and breadth and H दे दिया यहाँ पर, लेंथ 5.5 सेंटीमीटर्स, ब्रेथ 10 सेंटीमीटर्स और हाइट दे रखा है 3.5 सेंटीमीटर्स। ये आपको पता ही है यहाँ पर। अब लेंथ एंड ब्रेथ, अब देखिए सबसे पहले इसका एरिया आपको फाइंड आउट करना है। तो ये क्या लग रहा है आपको, सिलेंडर लग रहा है। तो area of sorry volume of cylinder, volume of cylinder, इसका फॉर्मूला हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। ये आपको फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करना है। थोड़ा टिपिकल है ये, अच्छी तरह देखिए। ये twenty two by seven into R square one point seven five by two into one point seven five by two, इसको हम लिख रहा हूँ डायरेक्ट, डायरेक्ट लिखा मैं, इंटू एच है ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है। अब देखिए टू वन ज़ा टू, टू ज़ीरो पॉइंट वन ज़ा, टू वन ज़ा टू, टू इलेवन ज़ा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन ज़ीरो पॉइंट सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, एलेवन into zero point two five into, यहाँ पर क्या बच गया, zero point two five into, one point seven five into यहाँ से बच गया ज़ीरो पॉइंट वन। इसको कुछ भी हम नहीं करेंगे, इसको वन दे देंगे। अब ये वन, अब क्या करना है, इसको यहाँ पे लिखना है सपोज नंबर। अब इसको डिवाइड करने के लिए volume of cuboid by volume of cylinder, ये आपको लेना पड़ेगा। वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड आपको पता है L B H, volume of ये आपको पता है पाई आर स्क्वायर एच, हमको अलग से करने की जरूरत नहीं, यहाँ पर गिवन है। देखिए वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड 5.5 इंटू टेन इंटू थ्री पॉइंट फाइव दे रखा है और इसका आंसर हमको यहाँ से लेना है, यहाँ से 11 into zero point two five into one point seven five into zero point one. अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। ये 55 पॉइंट हटा दिए, fifty five by ten into a ten, ये थ्री पॉइंट फाइव बाई टेन हो जाएगा बाई एलेवन इंटू ये ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड हम लिखेंगे, पॉइंट डिसिमल हटा देंगे, इंटू ये वन सेवेंटी फाइव बाई भी हंड्रेड हो जाएगा, इंटू वन बाई क्या हो जाएगा ये टेन। अब देखिए टेन टेन ज़ा हंड्रेड, ये ten ten hundred hundred cancel करेंगे, क्या बचा यहाँ पे fifty five into ten into thirty five, ये नीचे टेन हंड्रेड बच गया, ऊपर आया तो हंड्रेड इंटू टेन हो जाएगा ये भाई, ये बचा हुआ यहाँ पे eleven into twenty five into one seventy five आप यहाँ से लिख सकते हो। अब कैंसिल आपको करना है, देखिए कैसे कैंसिल करेंगे, एलेवन वन ज़ा एलेवन फाइव ज़ा, फाइव वन ज़ा फाइव फाइव ज़ा, फाइव वन ज़ा फाइव सेवन ज़ा, ठीक है।
सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फिर फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। तो यहाँ पे क्या बच गया, two into hundred into two, two into hundred two hundred, two hundred two ज़ा फोर हंड्रेड। कितने कॉइन्स होना, फोर हंड्रेड कॉइन्स पिघलाना पड़ेगा ये क्यूबाइड बनाने के लिए। इस तरह आप इसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए, एक वेजल, एक बर्तन है, is in the form of inverted cone की, कोन के शेप में एक वेजल है और इसका हाइट यहाँ पे लिखेंगे, एक कोन है, एक कोन की शक्ल का है, ये हाइट है एट सेंटीमीटर्स और इसका रेडियस है five centimetres. It is filled, इसके अंदर पूरा पानी भरा हुआ है ऊपर तक। When the shot each which is the sphere radius, एक स्पीयर क्या कर रहे हैं हम इसके अंदर ड्रॉप कर रहे हैं, छोड़ दे रहे, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, तब क्या होगा, वेजल वन पॉइंट फोर, वेजल के अंदर अगर हम इसके अंदर स्पेयर डालते ही इसका पानी वन पॉइंट फोर ऊपर तक आ जा रहा। Find the number of lead shot drop, ऐसे कितने लीड शॉट हम लोग को ड्रॉप करना पड़ता कि वेजल के अंदर पानी इतना आने के लिए। ठीक है, ये आपको अच्छी तरह समझना है। थोड़ा आपको इसको एक बार मेरे पिछले वीडियोस में देख लीजिए, क्योंकि इसको इस वाले क्वेश्चंस को मैंने ऑलरेडी डिक्लेयर में अपलोड किया है, वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। चलिए अब देखेंगे, बहुत आसान है, कुछ भी आपको नहीं करना है। एक वेजल भी है और वेजल है स्पीयर के शेप में है और इसका रेडियस है आपको दे रखा है ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स। सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ कोन ले लेंगे। Volume of cone one by three pi R square H, लेकिन यहाँ से पहले से वन बाई फोर दे रखा है, आ, ये वन बाई फोर, तो इसको वन बाई फोर से मल्टीप्लाई करना, one by four into one by three pi R square H, one by four into one by three into pi twenty two by seven into R square, five into five हो जाएगा, इंटू एच एट, ये हो जाएगा। अब इसको कैंसिल करेंगे तो कैंसिल कर लीजिए, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, ये बच गया eleven into five into five into four by three seven ज़ा ट्वेंटी वन, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव फाइव ज़ा आप मल्टीप्लाई कर लीजिए इनको तो एलेवन हंड्रेड आ जाएगा बाई ट्वेंटी वन। एलेवन हंड्रेड को ट्वेंटी वन से अगर आप डिवाइड करेंगे fifty two point three centimetre cube आ जाएगा। अब वॉल्यूम ऑफ स्पीयर का ले लेंगे, वॉल्यूम ऑफ स्पीयर, इसका formula four by three pi R cube, four by three pi twenty two by seven into R cube zero point five cube, Four by three into twenty two by seven into इसको आप zero point five into zero point five into zero point five इस तरह आप लिख सकते हैं। ये four by three into twenty two by seven into ये फाइव बाई टेन, डिसिमल हटा देंगे, five by ten, five by ten, five by ten, five one ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू इलेवन ज़ा। यहाँ पर सिर्फ आपको बच गया है एलेवन, ये थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, यहाँ पे लिखेंगे थ्री सेवन ज़ा twenty one, eleven by twenty one. Eleven को अगर आप टू से डिवाइड करें जीरो पॉइंट फाइव टू आ जाएगा। अब कितने वेजल्स चाहिए, तो volume of cone by volume of sphere आपको लेना है। वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला है, आंसर आ गया यहाँ से आपको fifty two point three, fifty two point three. Volume of sphere आ गया यहाँ से जीरो पॉइंट फाइव टू, ये जीरो जीरो कैंसिल, फिफ्टी टू वन ज़ा फिफ्टी टू वन ज़ा जीरो जीरो, इसका हो गया हंड्रेड। यहाँ पर आपको इसका आंसर हो जाएगा। ये solid metallic sphere diameter twenty eight centimetre, एक मेटालिक स्फीयर है, इसका diameter R is equal to D by two, twenty eight centimetres, one four ज़ा, मतलब आर इज इक्वल टू हो जाएगा फोर्टीन सेंटीमीटर्स। इसको मेल्टेड कर रहे, पिघला दे रहे, recast into the number of smaller, छोटे छोटे कॉइन्स बना रहे, छोटे छोटे coins, and diameter four integer two by three, four integer two by three centimetre, height three centimetre, the number of cones, छोटे छोटे कॉइन्स बना रहे, कोन्स के शेप में हो, कोन्स के शेप में, तो कितने कोन्स इसके अंदर पिघला कर ऐसे वाले इतने सेंटीमीटर वाले हम बना सकते हैं, मालूम करना है। तो यहाँ पर कोन्स देखिए, यहाँ पर दे रखा है, कोन का हाइट दे रखा है थ्री सेंटीमीटर यहाँ पर है, और इसका रेडियस दे रखा है यहाँ पर four integer two by three, four integer two by three by क्या होगा ये डी, क्योंकि डायामीटर दे रखा है डी बाई टू, ये डायामीटर दे रखा है, तो R is equal to D by two, D by two का मतलब हो जाएगा four integer two by three by two, ये होगा। तो अब इसको हम क्या करेंगे, volume of hemisphere, volume of cone, तो यहाँ पर लेंगे volume of sphere, sorry volume of sphere, इसका answer four by three pi R cube, four by three into pi twenty two by seven into R cube, fourteen into fourteen into fourteen, R cube है सेवन वन ज़ा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, और कोई कैंसिल होगा, कोई भी कैंसिल नहीं होगा। Four into twenty two into two into fourteen multiply कीजिए, three four four nine six आ जाएगा बाई थ्री। अब इसको आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो one one four nine eight point six centimetre cube आ जाएगा। अब उसके बाद वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम ऑफ क्या लेना है आपको, कोन, वॉल्यूम ऑफ कोन। सबसे पहले ये चेंज कर लेंगे हम, इसको चेंज करेंगे, डिवाइड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू फोर्टीन बाई थ्री बाई टू, ये फोर्टीन बाई थ्री इंटू ये उल्टा वन है, फ्रैक्शन डबल हो जाएगा, इधर आ जाएगा टू, टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा, इसको आप लिख सकते हैं सेवन बाई थ्री। तो आर इज इक्वल टू क्या लिखना है आपको, सेवन बाई थ्री। तो यहाँ पर volume of cone is equal to one by three pi R square H, तो वन बाई थ्री पाई हो जाएगा twenty two by seven into R square, यहाँ पर seven by three two time, seven by three into seven by three, H three है, ये थ्री और थ्री कैंसिल, सेवन और सेवन कैंसिल, क्या बचा यहाँ पे ट्वेंटी टू इंटू यहाँ पे सेवन बच गया, यहाँ थ्री थ्री जब नाइन बच गया, ट्वेंटी टू सेवन ज़ा वन फिफ्टी फोर बाई नाइन। अगर वन फिफ्टी फोर को नाइन से डिवाइड करेंगे सेवनटीन पॉइंट वन सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। अब यहाँ पर volume of sphere by volume of cone आपको करना है। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर यहाँ से one one four nine eight point six, volume of cone seventeen point one. अब इसको आप इसे पॉइंट और पॉइंट कैंसिल, दोनों कैंसिल करेंगे तो सिक्स ज़ा सेवन ज़ा टू ज़ा, यहाँ आंसर आएगा सिक्स सेवेंटी टू कौन सा बनेंगे। इस वाले फिगर को आप पिघला कर बनाएंगे इस तरह के स्फीयर को। तो ये थे आपके क्वेश्चंस। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। Best of luck.